नमस्कार दोस्तों नमय शिवाय जीवन जोती चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ दोस्तों आज की वीडियो में आप सभी लोग श्रमड करेंगे भादो मास की कृष्ण पक्ष की अजा एकादशी व्रत की कथा दोस्तों इस ब्रत की कथा को श्रमड करने से मनुष्ण के समस्त पाप नश्ट हो जाते हैं और अस्वमेध यग्य के फल की प्राप्ति होती है यदि आप ब्रत धारण नहीं कर पाते हैं तो ब्रत के संपूर नियमों का पालन करें और ब्रत की कथा अवस्य सुनें कथा पाडिक काल में भगवान श्री राम जी के वंस में अयोध्या नगरी में एक चक्रवर्ती राजा हरिश्चंद राजे करते थे। राजा ने सत्यनिष्ठ ब्रत का पालन करते हुए संपूर राज विश्वामित्र को सौंप दिया। किन्तु राजा ने इस विपत्ती में भी सत्य का साथ नहीं छोड़ा। जब इसी प्रकार कई वर्स बीत गए तो उसे अपने इस नीच कर्म पर बड़ा दुख हुआ। और राजा इससे मुक्त होने का उपाय खोजने लगे। वह सदेव इस चिंता में रहने लगे कि मैं क्या करूं किस प्रकार से इस नीच कर्म से मुक्ती पाऊं। एक बार की बात है वह इसी चिंता में बैठे थे कि गौतम रिसी उनके पास आ पहुँचे। हरिश्चंद ने उन्हें प्रणाम किया और अपनी दुख भरी कथा सुनाने लगे। राजा हरिश्चंद की दुख भरी कथा सुनकर महर्शी गौतम भी अत्यंत दुखी हुए और उन्होंने कहा कि हे राजन भादो माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम अजा एकादशी है। महर्शी के कहे अनुसार विधी विधान पूर्बक उपवास किया, रात्री जागरड किया तथा भगवान के मंत्रों का जब किया। इस ब्रत के प्रभाव से राजा के सभी पाप नश्ट हो गए। उसी समय स्वर्ग से नगाडे बजने लगे तथा पुष्पों की वर्षा होने लगी। उन्होंने अपने सामने ब्रम्ह, विष्णु, महेश तथा देवेंद्र आधिदेवताओं को खड़ा पाया। उन्होंने अपने मृतक पुत्र को जीवित तथा अपनी पत्नी को राजसी वस्र तथा आभूसर से परिपूर देखा। ब्रत के प्रभाव से राजा को पुनाह अपने राज्य की प्राप्ती हुई वास्तों में एक रिषी ने राजा की परिख्छा लेने के लिए यह सब कउतुक रचा था। परंतु अजा एकादशी व्रत के प्रभाव से रिशी के द्वारा रची गई सारी माया समाप्त हो गई और अंत में राजा हरिश्चंद अपने परिवार के सहित स्वर्ग लोक को गए। श्री किष्ण जी युधिष्ठिर से कहते हैं कि हे राजन यह सब अजा एकादशी व्रत के प्रभाव से ही संभव हो पाया जो मनुसे इस उपवाज को विधी विधान पूर्वक करता है रात्री जागरण करता है तथा भगवान के चरणों में ध्यान लगाता है उसके सभी पाप नस्ट हो जाते हैं और अंतमेवह मोक्ष को प्राप्त होता है इस एकादशी व्रत की कथा के श्रमण मात्र से अस्वमेध यग के फल की प्राप्ती होती है बोलिये श्री हरी विष्णु भगवान की जय माता लक्षमी मैया की जय कथा समाप्त हुई धन्यबाद दोस तो नमाईशी वाई